जय हिंद दोस्तों, आज बात करते हैं Environmental studies, पर्यावरण क्या है, पर्यावरण पर्यावरण का मतलब क्या होता है। देखिए आज स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले जान लेते हैं पर्यावरण। आपका बहुत इंपॉर्टेंट नोट्स है, आपको ये नोट्स में से आपको डेली पढ़ाएंगे, मतलब डेली आपको मिलेगा इसमें से। देखते रहिए वीडियो, आपका Environmental studies बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। CTET के लिए तो आपको एकदम देखना नहीं पड़ेगा कोई भी नोट्स। अब देखिए पर्यावरण का मतलब क्या होता है। देखो चारों ओर का आवरण यानी घेराव को पर्यावरण कहते हैं। देखिए पर्यावरण का उत्पत्ति जो हुआ है फ्रेंच शब्द से हुआ है। किससे हुआ है? फ्रेंच शब्द से हुआ है। और, और इसका अर्थ जो होता है, पर्यावरण का अर्थ होता है पड़ोस होता है, आस पड़ोस। और नेक्स्ट देखते हैं, देखिए पर्यावरण में क्या हो, क्या है, पर्यावरण घटक है, पर्यावरण के घटक। इसमें पर्यावरण के घटक क्या होता है, एक मानव निर्मित घटक होता है और एक होता है प्राकृतिक घटक। जानते हैं मानव निर्मित घटक क्या है? इमारत होता है मानव निर्मित घटक, पार्क होता है, पुल भी मानव ही बनाता है, सड़क कौन बनाता है? मानव ही बनाता है। सड़क कौन बनाता है? मानव ही, आप ही मानव। स्मारक ये भी होता है मानव निर्मित। और ये हो गया उद्योग, फैक्ट्री भी मानव ही बनाता है। ये सब क्या है? मानव निर्मित है। और प्राकृतिक में होता है जैसे जलमंडल हो गया, जलमंडल, वायुमंडल हो गया, सजीव यानी पेड़ पौधा, ये सब क्या है? प्राकृतिक में ही हो, होता है। हम लोग थोड़ी बनाते हैं पेड़ पौधा, ये प्राकृतिक में है। जीव, सजीव यानी सजीव निर्जीव क्या होता है? मानव भी क्या होता है? प्राकृतिक ही होता है। हम लोग थोड़ी उसमें जीव डाल देते हैं, सांस डाल देते हैं, वो प्राकृतिक ही होता है। इसके बाद क्या है? स्थल, स्थल मंडल, ये भी क्या है? प्राकृतिक है, याद रखिएगा। और पर्यावरण घटक में जो हम लोग जो रहते हैं उसमें क्या क्या होता है पर्यावरण में, मानव के रिश्ते नाते ये सब क्या होता है? देखिए मानव में, मानव में होता है समुदाय होता है, धर्म होता है, शैक्षिक होता है और आर्थिक होता है, और एक व्यक्ति होता है, परिवार होता है। और देखिए मनुष्य जो है, पर्यावरण का डिफिनीशन जान लेते हैं। पर्यावरण का डिफिनीशन क्या है? देखिए मनुष्य एक विशेष स्थान पर विशेष समय पर जिन संपर्क और परिस्थितियों में घिरा होता है उसे पर्यावरण कहते हैं। विशेष स्थान पर जिस परिस्थितियों में घेरा होता है, आप अभी जिस कमरे में हैं उसमें किसी न किसी में घेरे होंगे, उसी को क्या कहते हैं? पर्यावरण कहते हैं। जिस परिस्थिति उसी को क्या कहते हैं? आपका चारों ओर के घेराव को क्या कहते हैं? पर्यावरण कहते हैं, याद रखिए। इसके बाद देखिए विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है। कभी कभी यही क्वेश्चन आ जाता है। विश्व जल दिवस मनाया जाता है बाईस मार्च को और पृथ्वी दिवस बाईस अप्रैल को मनाया जाता है। ये आप याद रखिए। और, और नोट्स आपको हम बताएंगे, अभी ये वीडियो का स्टार्ट ही किए हैं, आपको पूरा नोट्स मिलेगा। Okay, thank you.